नमस्कार दोस्तों, Majha Technical चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि किसी भी यूट्यूबर का जो चैनल है वो डाउन क्यों हो जाता है, वो आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। अगर यूट्यूब प्लेटफॉर्म की बात करें तो आज के डेट में ये सबसे बड़ा समस्या बन चुका है। एक क्रिएटर्स जो सालों यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे मेहनत करते हैं और मेहनत करने के बाद वहाँ पे मुकाम हासिल करते हैं, लेकिन उसके बाद जब उनका चैनल जो है डाउन वे में जाना शुरू हो जाता है तो आप समझ सकते हैं कि आखिर वो क्रिएटर्स कितना परेशान हो जाते हैं। आखिर ये समस्या क्यों होता है, उस क्रिएटर्स का नाम हम आपको यहाँ पे बताना उचित नहीं समझेंगे, लेकिन काफ़ी सारे ऐसे क्रिएटर्स हैं जिनके चैनल का आप सब्सक्राइबर देखेंगे तो वहाँ पे 10-10 मिलियन, 15-15 मिलियन है। जिनके चैनल पे पहले मिलियन में व्यू आता था, एक वीडियो जब अपलोड करते थे तो प्रतिदिन कम से कम 5 लाख व्यू आता था। आखिर ऐसा क्या कारण हो गया कि आज जब वो वीडियो को अपलोड करते हैं तो एक दिन में सिर्फ और सिर्फ 5000 से 6000 व्यू आता है। कितना भी व्यू आपका डाउन हुआ है, कोई भी क्रिएटर डाउन हुए में क्यों चला जाता है, उसका कारण आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले हमेशा ध्यान रखिए कि आप जिस कैटेगरी को लेकर अपना चैनल वहां पे बढ़ाए हुए थे, जो भी सब्सक्राइबर आपसे जुड़े हुए थे, आपको ध्यान देना होगा कि आप पहले जिस तरीके से अपने चैनल पे वर्क करते थे ठीक उसी तरीके से आपको वर्क करना होगा। काफ़ी सारे ऐसे क्रिएटर्स को हम यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे देखे हुए हैं कि वो अचानक से सडनली वहाँ पे कंटेंट ही चेंज कर देते हैं, यानी कि कैटेगरी किसी और को लेकर चलते हैं, अच्छा खासा उनका सब्सक्राइबर वहाँ पे हो जाता है, लेकिन अचानक वहाँ पे वो सब्सक्राइबर को चेंज कर देते हैं। तो आप वहाँ पे सोचिए, सॉरी कैटेगरी को चेंज कर देते हैं। तो अब आप वहाँ पे सोचिए कि अगर आप सडनली कैटेगरी चेंज करते हैं तो जितने सारे सब्सक्राइबर आपको सब्सक्राइब करके रखे हुए हैं उनके लिए आपका वीडियो इंपॉर्टेंट नहीं होता है, क्योंकि वो जिस कंटेंट को लेकर आपके चैनल को सब्सक्राइब किए हुए थे आप उस कंटेंट को डालना छोड़ दिए हैं। तो सबसे बड़ा जो समस्या है यही समस्या है। दूसरी बात, आज के डेट में यूट्यूब पे कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा हो गया है, यानी कि मान लीजिए आप Technical वीडियो बना रहे हैं तो आपके जैसे न जाने आज के डेट में हज़ारों क्रिएटर्स है जो Technical वीडियो बना रहे हैं। तो अब आपको ये वहाँ पे ध्यान दे, देना होगा कि पहले आप जैसे तैसे करके वीडियो बनाए हुए थे, आप अपने चैनल को इंक्रीज किए हुए थे, लेकिन अब आपको और ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, जो कि क्रिएटर्स वहीं पे फेलियर हो जाते हैं। नॉर्मली जो क्रिएटर्स होते हैं वो देखते हैं कि चलिए यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे हम सक्सेस हो चुके हैं, मेरे चैनल पे मिलियन सब्सक्राइबर आ गया है, इसलिए कहीं ना कहीं उनका जो हौसला होता है वो धीरे धीरे डाउन हो जाता है और वो नॉर्मली सोचते हैं कि प्रतिदिन एक वीडियो हम अपलोड कर देंगे और उसी के आधार पे वो वीडियो वहाँ पे बनाना शुरू कर देते हैं, जबकि क्रिएटर सबसे बड़ी वहीं पे गलती करते हैं। आप हमेशा ध्यान रखिए, यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे आप जैसे जैसे ऊपर की ओर बढ़ते हैं आपकी जिम्मेदारी भी वहाँ पे उतना ही ज़्यादा बढ़ता चला जाता है। इसीलिए आप न तो कैटेगरी को छोड़िए, और साथ ही साथ जिस आधार पे कंपटीशन वहाँ पे बढ़ रहा है आपको उसको भी फॉलो करना होगा। आज के डेट में जैसे हम आपको पहले ही बताए हैं कि मिलियन वाले सब्सक्राइबर की वहाँ पे बात कर रहे हैं, जिनका व्यू जो है काफ़ी ज़्यादा डाउन हो चुका है। समस्या यही है कि आप देखते होंगे पहले जो है न्यूज़ चैनल भी आप देखते होंगे काफ़ी कम हुआ करता था, लेकिन आज के डेट में आप देखिए छोटे क्रिएटर्स से लेकर बड़े बड़े क्रिएटर्स तक यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर जाके चैनल बना दिए हुए और उसमें आप अगर पल पल का अपडेट वहाँ पे कवर कर पा रहे हैं तो आप वहाँ पे एक्टिव रहते हैं, और पल पल का वहाँ पे एक्टिव नहीं कर पा रहे हैं यानी कि कवर नहीं कर पा रहे हैं तो आप वहाँ पे एक्टिव नहीं रह पाते हैं। तो ये सब काफ़ी सारा समस्या है। दूसरा उसके बावजूद एक और हम आपको जानकारी बता दें कि जिस क्रिएटर्स के विषय में हम आपको बता रहे हैं कि आप जैसा पहले ही हम आपको बताए हैं कि पहले उनके वीडियो पे जो है पाँच पाँच लाख व्यू प्रतिदिन आ जाता था, लेकिन आज के डेट में समस्या ये हो चुका है कि उनका हज़ारों में व्यू डाउन हो गया है। इसका सबसे बड़ा रीजन हम आपको ये भी बता दें कि जब से शॉर्ट्स वीडियो यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे चलना शुरू हुआ है, काफ़ी सारे क्रिएटर्स जो यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे किसी का वीडियो जाकर देख लेते थे, अब वो शॉर्ट्स से ज्वाइन हो चुके हैं। आजकल तो आप न्यूज भी देखेंगे कि काफ़ी सारे लोग जो है टाइटल ही पढ़कर वहाँ पे छोड़ देते हैं। तो ये भी समस्या है, लेकिन उसके बावजूद कुछ क्रिएटर्स इस बात को कहीं ना कहीं भाप गए कि अब लोग जो है शॉर्ट्स वीडियो बनाना वहाँ पे आरंभ कर दिए, इसलिए वो अपने उसी चैनल पे शॉर्ट्स वीडियो भी बनाकर डालना शुरू कर दिए। ये क्रिएटर्स की सबसे बड़ी वहाँ पे गलती होती है। अगर आप एक यूट्यूबर हैं और अच्छा खासा आप यूट्यूबर वहाँ पे बन चुके हैं तो अगर आपको शॉर्ट्स वीडियो बनाना भी है तो उसके लिए पार्टिकुलर आप कोई चैनल बनाइए, न कि आप अपने यूट्यूब चैनल पे ही जाके आप शॉर्ट्स वीडियो वहाँ पे अपलोड कीजिए। ध्यान दीजिए, अगर आप इस तरीके का गलती कर रहे हैं या फिर ये एजेंडा अभी अपनाने जा रहे हैं कि अपने उसी यूट्यूब चैनल पे शॉर्ट्स वीडियो डालने वाले हैं, तो चैनल बिल्कुल आपका वहाँ पे वेस्ट होने वाला है, धीरे धीरे आपका चैनल वहाँ पे डाउन हो जाएगा। इसलिए अपने उस चैनल पे जिस पे आप शॉर्ट्स वीडियो नहीं बनाते हैं, आपके वैसे सब्सक्राइबर जो आपके हर वीडियो को देखते हैं, आपसे जानकारी प्राप्त करते हैं, उस चैनल पे भूल कर भी आप शॉर्ट्स वीडियो अपलोड नहीं कीजिए। एक दो या फिर तीन चार ऐसे डाल देना अलग बात है, लेकिन शॉर्ट्स का वहाँ पे एजेंडा बनाकर और प्रतिदिन शॉर्ट्स वीडियो ही डालना वहाँ पे ये बिल्कुल गलत बात है। इसलिए काफ़ी सारे क्रिएटर्स ऐसे हैं आज के डेट में जब यूट्यूब शॉर्ट्स यहाँ पे फीचर आ चुका है तो जो नॉर्मली वहाँ पे ट्वेंटी परसेंट यूट्यूबर जो डाउन हुए हैं उनके साथ समस्या यही हुआ है कि अब वो बड़ा बड़ा वीडियो बनाना नहीं चाहते हैं और देखते हैं कि क्रिएटर्स छोटा वीडियो देखना पसंद करते हैं, इसलिए वो वीडियो को शॉर्ट्स कर दिया है। तो इसके चक्कर में जो पुराने आपके सब्सक्राइबर थे, जो आपके पुराने कंटेंट को देखते थे, वो कहीं ना कहीं आपको छोड़ देते हैं और किसी दूसरे चैनल पे जाकर वो सेट हो जाते हैं। तो यही सब समस्या है, बाकी इसके अलावा कोई भी समस्या नहीं है। काफ़ी सारे क्रिएटर्स परेशान हो जाते हैं जिनको कहीं ना कहीं लगता है कि हो सकता है यूट्यूब की तरफ से उनके व्यू को फ्रीज कर दिया गया होगा, यानी कि रोक दिया गया होगा। तो ऐसा कोई भी समस्या नहीं है, यूट्यूब की तरफ से कोई भी पाबंदी नहीं लगाई जाती है। बस समस्या सिर्फ आपके साथ है कि जिस कंटेंट को लेकर आप आगे बढ़े हुए थे उसी कंटेंट को लेकर आज भी आगे बढ़िए। जितना हौसला के साथ आप यूट्यूब चैनल कल स्टार्ट किए हुए थे उसी हौसला के साथ आपको आज भी चलना होगा, बल्कि उससे और ज़्यादा ध्यान होगा कि देना होगा, क्योंकि आप जितना ज़्यादा आगे बढ़ेंगे, जैसे जैसे क्रिएटर्स आपसे जुड़ते जाएंगे, वो हर क्रिएटर्स को आपको ध्यान में रखना होगा और उसके आधार पर आप वीडियो बनाकर अपने चैनल पे अपलोड करना होगा।